लोकतंत्र के परिणाम। इस मॉड्यूल में आप लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन करेंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि सरकार के अन्य रूपों में से लोकतंत्र क्यों श्रेष्ठ है? आश्चर्य होता है कि लोकतंत्र की समस्याओं और भ्रांतियों के बावजूद हर कोई लोकतंत्र के लिए क्यों उत्साहित होता है। लोकतंत्र को राजशाही और तानाशाही से श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि यह यह नागरिकों के बीच समानता बनाए रखता है, व्यक्तियों की गरिमा को बढ़ावा देता है, निर्णय लेने की गुणवत्ता को सुधारता है, विवादों को निपटाने के लिए न्याय संगत प्रणाली प्रदान करता है और गलतियों को सुधारने के लिए अवसर देता है। आज विश्व भर में लोकतंत्र को भारी समर्थन प्राप्त है। ऐसा क्यों है? क्योंकि यह लोगों को शक्ति प्रदान करता है। लेकिन क्या यह लोकतंत्र जनता की सभी राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक समस्याओं को हल करने में सक्षम है? हालाँकि लोकतंत्र को सिद्धांत रूप में अच्छा माना जाता है, लेकिन इसे व्यवहार में अच्छा नहीं माना जाता है। लोकतंत्र की अनगिनत अपेक्षाएँ अक्सर हमें लोकतंत्र के विचार पर प्रश्न उठाने और सभी समस्याओं के लिए जिम्मेदार ठहराती हैं। हमें यह समझना चाहिए कि लोकतंत्र केवल नागरिकों की समस्याओं को हल करने के लिए जरूरी परिस्थितियाँ बना सकता है। नागरिकों से उन परिस्थितियों से लाभ प्राप्त करने की अपेक्षा की जाती है, ताकि उनकी समस्याओं का समाधान हो सके। लोकतांत्रिक सरकार कुछ राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक परिणामों के वादे करती हैं, जो लोगों की समस्याओं को सुलझाने में सहायता करते हैं। लोकतंत्र से हम किस राजनीतिक परिणाम की उम्मीद कर सकते हैं? आइए हम इसके बारे में जानें। लोकतंत्र का सबसे बुनियादी राजनीतिक परिणाम यह है कि इसमें एक ऐसी सरकार बनती है जो उसके नागरिकों के प्रति उत्तरदायी होती है। यह स्वतंत्र, निष्पक्ष और नियमित चुनावों के माध्यम से ऐसा करता है। लोकतंत्र यह सुनिश्चित करता है कि लोगों के पास प्रतिनिधियों को चुनने का अधिकार हो। लोकतंत्र का दूसरा राजनीतिक परिणाम एक उत्तरदायी सरकार है। प्रायः यह विशेषता इसकी कार्यकुशलता को कम करने का कारण बन सकती है। लेकिन लोकतंत्र सीधी सार्वजनिक बहस, विचार विमर्श और बातचीत के विचार पर आधारित है। किसी निर्णय पर पहुँचने से पहले प्रक्रियाओं का पालन करने में अधिक समय लग सकता है, लेकिन यह सभी के लिए स्वीकार्य है और अंत में यह एक तानाशाही सरकार की तुलना में अधिक प्रभावी है, जहाँ सुनवाई के बिना ही जनता पर निर्णय थोप दिए जाते हैं और जिसके परिणाम स्वरूप बाद में प्रतिरोध हो सकता है।
लोकतंत्र का तीसरा राजनीतिक परिणाम एक वैधानिक सरकार है। लोकतंत्र यह सुनिश्चित करता है कि लिए गए निर्णय मानदंडों और प्रक्रियाओं पर आधारित हों, जो जनता की आवाज़ को ध्यान में रखते हुए जाएँ। लोकतंत्र में नागरिकों के पास निर्णय लेने की प्रक्रिया की जाँच करने का अधिकार और साधन होता है। पारदर्शिता का यह स्तर इसे गैर लोकतांत्रिक सरकारों से पृथक करता है और यही कारण है कि लोकतंत्र को भारी समर्थन प्राप्त है, जिसका आनंद तानाशाही सरकार नहीं उठाती है। लोकतंत्र के राजनीतिक परिणामों को इस आधार पर मापा जा सकता है। नियमित, निःशुल्क और निष्पक्ष चुनाव, सीधी सार्वजनिक बहस और सरकार और उसके कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करने का नागरिकों को अधिकार। विश्व के लोकतांत्रिक देशों के पास परिणामों में से प्रत्येक के संदर्भ में हमेशा पूर्ण रिकॉर्ड नहीं होता है, जबकि लोकतंत्र में स्वतंत्र और नियमित चुनाव होते हैं, लेकिन हर किसी को सही अवसर नहीं मिलता है और न ही हर निर्णय सार्वजनिक बहस के अधीन होता है। लोकतांत्रिक सरकारें नागरिकों के साथ दोष रहित रिकॉर्ड की जानकारी साझा नहीं करती हैं। वे हमेशा लोगों की जरूरतों पर ध्यान नहीं देती हैं और बहुमत की मांगों को अनदेखा करती हैं। हम लोकतांत्रिक देशों में भ्रष्टाचार की कहानियाँ सुनते हैं, जो यह साबित करती हैं कि वे इस दोष से मुक्त नहीं हैं। हम सब कह सकते हैं कि यह निपुण नहीं है, लेकिन सभी पहलुओं में यह तानाशाही से श्रेष्ठ है। इसके अलावा यह दिखाने का कोई सबूत नहीं है कि गैर लोकतंत्र सरकार लोकतंत्र से श्रेष्ठ है। आइए दोहराएँ। लोकतंत्र को राजशाही या तानाशाही से श्रेष्ठ माना जाता है क्योंकि यह नागरिकों के बीच समानता बनाए रखता है, व्यक्तियों की गरिमा को बढ़ावा देता है, निर्णय लेने की गुणवत्ता को सुधारता है, झगड़ों को निपटाने के लिए न्यायसंगत प्रणाली प्रदान करता है और गलतियों को सुधारने के लिए अवसर देता है। नागरिकों की समस्याओं को सुलझाने के लिए लोकतंत्र केवल आवश्यक परिस्थितियाँ ही बना सकता है। उन परिस्थितियों से लाभ प्राप्त करने की अपेक्षा नागरिकों से की जाती है। लोकतंत्र के राजनीतिक परिणाम हैं जवाबदेही, उत्तरदायी और लोगों द्वारा लोगों की लोगों के लिए विधायी सरकार है। लोकतंत्र के राजनीतिक परिणामों को इस आधार पर मापा जा सकता है। नियमित, निःशुल्क और निष्पक्ष चुनाव, सार्वजनिक बहस और सरकार और उसके कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करने का नागरिकों को अधिकार। दुनिया भर के लोकतांत्रिक देशों में हर राजनीतिक परिणाम का कोई परिपूर्ण रिकॉर्ड नहीं है।